हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel career Nirmaan में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि DSSSB के जितने भी आने वाले एग्ज़ाम्स हैं, वो चाहे पीआरटी हो, टीजीटी हो या पीजीटी हो, उसमें maths के कौन-कौन से क्वेश्चंस टॉपिक वाइज इंपॉर्टेंट हैं और किस तरह के क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, उसी के हिसाब से मैंने एक एनालिसिस बनाया है कि इस तरह के क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड हैं इन एग्जाम्स में। तो देखिए, हम टॉपिक वाइज इन्हें पढ़ेंगे और आगे मैं वीडियोस लाऊंगा जिसमें टॉपिक वाइज मैंने सॉल्व भी कराऊंगा इन क्वेश्चंस को, और मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में इनकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कराऊंगा। तो आप अगर वहाँ पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो वहाँ पे फॉलो कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए, Time and Work में सबसे पहले वेजेस वाले क्वेश्चंस हैं, यानी मजदूरी। कोई भी कुछ काम कर रहे हैं तो उसके लिए मजदूरी जब दी जाती है, मान लीजिए बोल दिया एबीसी 10 12 15 दिन में काम कर रहे हैं और उस काम के लिए उन्हें 6000 रुपये मजदूरी मिली, तो अलग-अलग एबीसी को कितने कितने रुपए मिले, ठीक है। उसके बाद एफिशिएंसी का रेशो दिया होता है हमें, जैसा कि मैं पहले करा चुका हूँ Time and Work की सीरीज़ में, उस तरह के क्वेश्चन, एफिशिएंसी का रेशो दिया और पूछ लेगा ए कितने दिन में करेगा, बी कितने दिन में करेगा, ठीक है। उसके बाद ए बी मिलके कुछ दिन में करते हैं, बी सी मिलके करते हैं, सी ए मिलके करते हैं काम, ठीक है। पूछेगा तीनों मिलके कितने दिन में करेंगे। फिर ऑल्टरनेट डेज पे, यानी एक दिन छोड़ के एक दिन काम कर रहे हैं तो टोटल काम कितने दिन में पूरा होगा। उसके बाद सोर्स एंड इंडाइसिस, यानी घातांक व करणी, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, कंपैरिजन होगा, कोई भी रूट के अंदर संख्या दे देगा, अंडर रूट दे देगा, क्यूब रूट या फोर्थ रूट, फिफ्थ रूट कुछ भी दे देगा और चार पांच करनियाँ दे देगा, उसमें बोलेगा कंपैरिजन करो कौन सी बड़ी है और कौन सी छोटी है, ठीक है। उसके बाद सिंप्लीफिकेशन, सिंप्लीफिकेशन में कैसे भी करके उन्हें रूट के अंदर दो चार संख्या लिख देगा, रूट के अंदर रूट लिख के बोलेगा इसका सॉल्यूशन क्या होगा, इसका सॉल्यूशन क्या होगा, ठीक है। तो ये सिंप्लीफिकेशन में आ जाएगा। देखिए उसके बाद सीरीज बेस्ड क्वेश्चन होता है, ये हम तब जानेंगे जब हम टॉपिक वाइज इन्हें कवर करेंगे और हम इन्हें सॉल्व करके देखेंगे जब हम आगे देखते हैं। फ्रैक्शन में क्या पूछ सकता है, तीन चार फ्रैक्शन दे दी, पूछेगा सबसे बड़ी फ्रैक्शन कौन सी, सबसे छोटी फ्रैक्शन कौन सी। उसके बाद किसी भी डेसिमल में किसी भी संख्या के ऊपर बार लगा देते हैं तो बार को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं वो क्वेश्चन वो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, सिंपल कॉन्सेप्ट है, इतना टफ नहीं है वो। उसके बाद एक फ्रैक्शन दे दी कि ए, ए बी एक फ्रैक्शन है, ए बाई बी, अगर न्यूमरेटर में एक जोड़ते हैं तो फ्रैक्शन वन हो जाती है और डिनोमिनेटर में एक जोड़ते हैं फ्रैक्शन वन बाई टू हो जाती है। पूछेगा फ्रैक्शन है क्या एक्चुअल में। उसके बाद नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम में देखिए रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर थ्योरम में क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे एक फेमस क्वेश्चन है कि x की पावर कुछ भी दे देगा, मान लीजिए अड़सठ की पावर सड़सठ को जब अड़सठ से डिवाइड करेंगे तो क्या रिमाइंडर बचेगा, ठीक है। या फिर पूछेगा किसी संख्या को तेरह से डिवाइड करने पर पाँच शेषफल आता है, तो उस संख्या के दुगने को जब छब्बीस से डिवाइड करेंगे तो क्या शेषफल आएगा, इस तरह के क्वेश्चन तो रिमाइंडर थ्योरम में आ गए। उसके बाद प्लेस वैल्यू, कोई भी संख्या दे देगा उसमें किसी भी डिजिट की प्लेस वैल्यू पूछ लेगा। मान लीजिए आपको दे दिया पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस में पाँच की प्लेस वैल्यू क्या है, ठीक है, इस तरह से। उसके बाद आता है यूनिट डिजिट, ये तो छोटा टॉपिक है, बड़े टॉपिक नहीं है ज़्यादा। उसके बाद कुछ फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जो मैं कराऊंगा आपको आगे। सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट में देखिए बेसिक कॉन्सेप्ट हमें सीखना है। बेसिक कॉन्सेप्ट अगर हमें समझ में आ गया तो हम इसे आसानी से कर लेंगे। एक से दो क्वेश्चन इसमें देखने को मिल सकते हैं या ना भी देखने को मिले, ऐसा भी हो सकता है। फॉर्मूला बेस कौन से, दो से तीन ईयर्स का एस आई और सी आई का डिफरेंस दिया होगा, अमाउंट पूछ लेगा या फिर प्रिंसिपल पूछ लेगा, ठीक है। उसके बाद किस्त किस्त जनरली पूछी नहीं गई है, लेकिन क्या पता इस बार पूछ ले, तो इसे भी हम कर लेंगे। जब हम इसे कवर करेंगे टॉपिक वाइज तब हम कर लेंगे। देखिए सिंप्लीफिकेशन में बोर्ड मास बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंप्लीफिकेशन सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सिंप्लीफिकेशन और डीआई, इसी में लगभग सात से आठ क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। तो सिंप्लीफिकेशन में बोर्ड मास सीखना है हमें। उसके बाद सीरीज बेस्ड क्वेश्चन होते हैं सिंप्लीफिकेशन में। उसके बाद फ्रैक्शन बेस्ड, फ्रैक्शन बेस्ड कैसे होते हैं, फ्रैक्शन के नीचे फ्रैक्शन दे देगा, जैसे बोल दिया one plus two by three और थ्री के नीचे फिर से one plus two by three, फिर से थ्री के नीचे one plus two by three, कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो नीचे से सॉल्व करते हैं हम इन क्वेश्चन को, वो आगे देखेंगे। उसके बाद L C M S C F में बेसिक कॉन्सेप्ट सबका सीखना है, हर किसी चैप्टर का बेसिक कॉन्सेप्ट हमें सीखना है भाई। उसके बाद L C M S C F, fraction का L C M S C F कैसे निकालेंगे वो सीखना है। उसके बाद एक फॉर्मूला होता है L C M into S C F बराबर ए इंटू बी, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है कि किन्हीं दो संख्याओं का एच सी एफ ये है, एल सी एम ये है, एक संख्या ये है तो दूसरी क्या होगी, ठीक है, ये हम कर लेंगे। उसके बाद L C M S C F दिया होगा, दो संख्याओं का L C M S C F दिया होगा और साथ में क्या हो, या तो सम दे रखा हो दोनों का, दोनों का योगफल, या फिर दोनों की गुणा करने पर क्या आता हो वो दे रखा हो, तो हमसे पूछेगा दोनों संख्याएं कौन सी हैं, ठीक है, ये भी कर लेंगे। एक ये क्वेश्चन बहुत आता है, बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी होगी जो दी हुई संख्याओं से पूरी तरह भाग हो जाए, या फिर दी हुई संख्याओं से पूरी तरह भाग होने पर ये रिमाइंडर दे, ठीक है। एक ये आता है वह छोटी से छोटी संख्या जो पूरी तरह भाग कर दे दी हुई संख्याओं को, या दी हुई संख्याओं को भाग करने पर यह शेषफल दे, ठीक है, तो ये सब कर लेंगे हम। उसके बाद मिक्सचर, मिक्सचर का बेसिक क्वेश्चन करेंगे जो भी है। बेसिक क्वेश्चन से हमारा क्या मतलब है, देखिए आर एस अग्रवाल में, आर एस अग्रवाल की जो बुक है उसमें जो एग्जाम्पल्स दे रखे हैं वही बेसिक क्वेश्चन है, उससे ज़्यादा नहीं पढ़ने हमें। आर एस अग्रवाल एक सफिशिएंट बुक है DSSSB के P R T, T G T, P G T के लिए। अगर उसे भी आप पढ़ लेते हैं तो आपके बारह से तेरह क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो जाएंगे।
उसके ऊपर जो है वो आपकी एफिशिएंसी है, आप पे maths कितना आता है, आपके कॉन्सेप्ट कितने क्लियर हैं, ठीक है। तो बेसिक क्वेश्चन हो गए। फिर एक क्वेश्चन आता है, दो बर्तन में अलग अलग में लिक्विड है तो उन दोनों को बर्तन को मिक्स करके एक तीसरे बर्तन में डाल दिया जाता है, तो उस तीसरे बर्तन में रेशियो क्या होगा उस मिक्सचर का। तीसरा क्या आता है, हमारे पास मिक्सचर है, उसमें थोड़ा मिक्सचर निकाला, उतना ही दूध मिला दिया, फिर थोड़ा मिक्सचर निकाला, उतना ही दूध निकाल दिया, तो लास्ट में पूछेगा दूध और पानी की मात्रा कितनी है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। उसके बाद डाटा इंटरप्रिटेशन, ये देखिए बहुत ज़रूरी टॉपिक है। इसमें पाई चार्ट, बार ग्राफ और मीन, मीन का formula F X upon N वाला, वो वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। इन्हें हम आराम से पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। हमारा अगर बेसिक क्लियर है, जो भी पूछेगा वो हम सॉल्व कर पाएंगे। तो ये हो गया डाटा इंटरप्रिटेशन और एक हमारा सिंप्लीफिकेशन, ये हमारे दो मेन टॉपिक हैं। उसके बाद पार्टनरशिप, पार्टनरशिप का ज़रूर आपको एक एक आध सवाल देखने को मिलेगा। बोट्स एंड स्ट्रीम यानी नाव और धारा। उसके बाद आयु संबंधी, ठीक है, ये बेसिक क्वेश्चन पढ़ने में, इनसे ज़्यादा कोई टफ क्वेश्चन नहीं पूछेगा, सिंपल क्वेश्चन पूछेगा। उसके बाद एवरेज में क्या क्या देखेंगे हम। देखिए एवरेज से एक क्वेश्चन आ, आ भी सकता, नहीं भी आ सकता, ठीक है, तो हम इसे पढ़ लेंगे। लेकिन क्या ना, एवरेज इतना खतरनाक टॉपिक है नहीं, इतना डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है, तो हम इसे अगर पढ़ भी लेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो बेसिक प्लस एडिशन डिलीशन, मान लीजिए चार मेंबर की फैमिली है, उनका वेट इतना है एवरेज, पांचवा मेंबर ऐड हुआ तो एवरेज वेट इतना बढ़ गया, तो पांचवें मेंबर का वेट कितना है, ठीक है। जैसे कोई टीचर ऐड हो गया, पूछ लेता है टीचर का वेट कितना है, ठीक है, ये एडिशन डिलीशन वाले हो गए। उसके बाद वेटेड एवरेज वाला कैसे, एक क्लास में तीस लड़के हैं, बीस लड़कियां हैं, और लड़कों का एवरेज वेट दस है, लड़कियों का एवरेज वेट बीस है, तो पूरी क्लास का एवरेज कितना हुआ है। तो ये वेटेड एवरेज वाले क्वेश्चन है, ये कर लेंगे। उसके बाद सीरीज़, सीरीज़ में क्या आएंगे, इवन नंबर का एवरेज एक से पचास तक इवन नंबर का एवरेज, एक से पचास तक नेचुरल नंबर का एवरेज कैसे निकालेंगे, एपी का एवरेज कैसे निकालेंगे, ठीक है, ये सवाल हो गए सीरीज़ वाले। मैं कराऊंगा आपको सारे क्वेश्चन, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, और कोशिश करूंगा आपके पेपर से पहले मैं करा दूं आपको। उसके बाद बैटिंग एवरेज, अठारह इनिंग्स में कुछ स्कोर किया एक खिलाड़ी ने, उन्नीसवीं इनिंग में उसने नब्बे रन बनाए, उससे उसका एवरेज कुछ बढ़ गया, तो अठारह के बाद उसका एवरेज क्या था, इस तरह के क्वेश्चन, ठीक है, वो भी कर लेंगे। उसके बाद कैलकुलेशन में एरर जो होता है, मान लीजिए भाई किसी ने दस संख्या का एवरेज निकाला लेकिन उसने पचास को गलती से सौ पढ़ लिया, तो उसका एक्चुअल एवरेज क्या था वो पूछ लेगा, ठीक है, ये भी कर लेंगे हम। इसके बाद क्या करेंगे, रेशो एंड प्रोपोर्शन, देखिए ये भी मेन है, रेशो प्रोपोर्शन से दो से तीन सवाल आराम से आते हैं, तो इसके बेसिक पढ़ेंगे। बेसिक क्वेश्चन में क्या आएगा, ए बी का रेशो दे दिया, बी सी का रेशो दे दिया, तो तीनों का कंबाइंड रेशो पूछेगा ए बी सी का, ठीक है, ये हो गए। उसके बाद mean third and fourth proportion, यानी मध्यानुपात, तृतीयानुपात या चतुर्थानुपात, ये पूछेगा। ये सीधे सीधे क्वेश्चन आ जाते हैं, तो एक नंबर हमारा पक्का कर देंगे।
इसके बाद सिक्के होंगे कुछ 10, 20, 25 पैसे के सिक्के, उनका टोटल अमाउंट दे देगा। उसके बाद पूछेगा सिक्कों की संख्या क्या थी, 10 के सिक्के कितने, 20 के कितने, 25 के कितने, ठीक है। या फिर पैसों को डिवाइड कर देगा कि 6000 रुपये इतने लोगों में डिवाइड किए और ए को बी से दुगने मिले, बी को सी से तिगने मिले, इस तरह से करके, ठीक है। पूछेगा ए बी सी का कितना कितना हिस्सा है। उसके बाद रिवेन्यू बेस्ड, रिवेन्यू जैसे कि भाई किसी सिनेमा घर की टिकट का जो वैल्यू है वो 10 से 13 हो गई, 10 रुपये से 13 रुपये हो गई, और आने वाले जो दर्शक हैं उनकी संख्या 13 से 10 हो गई, तो टोटल रिवेन्यू पे क्या फ़र्क पड़ेगा, किस रेशो में वो चेंज होगा, इस तरह से पूछ लेगा। इनकम एक्सपेंडिचर वाले क्वेश्चन, इतनी इनकम है और इतना उसका एक्सपेंस है तो उसकी बचत कितनी होगी, या कुछ इस तरह के ही सवाल होंगे। उसके बाद रेशो में कुछ जोड़ा या घटाया जाता है तो रेशो पे क्या फ़र्क पड़ता है, वो वाले क्वेश्चन। ये हमारा रेशो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद परसेंटेज, परसेंटेज में देखिए बेसिक परसेंटेज का कॉन्सेप्ट, परसेंटेज कैसे निकालते हैं, वो परसेंटेज का क्या रोल है, वो परसेंटेज में कैसे कैसे हम ट्रिक्स लगाते हैं। उसके बाद ए बी से दस परसेंट अधिक है तो बी ए से कितना कम है। उसके बाद किसी चीज़ का मूल्य इतना बढ़ गया तो उसकी खपत कितनी कम करें कि खर्च समान रहे या खर्च थोड़ा बढ़ जाए, ये वाले क्वेश्चन। उसके बाद चुनाव वाले कि ए को इतनी वोट मिली और इतने वोटों से हार गया वो, तो टोटल वोट कितनी थी या बी को कितनी वोट मिली, ठीक है। उसके बाद सक्सेसिव चेंज, यानी पहले दस परसेंट फिर बीस परसेंट फिर तीस परसेंट बढ़ी तो ओवरऑल कितना बढ़ी, या डिक्रीज़ हुई, दस परसेंट घटी, बीस परसेंट घटी, तीस परसेंट घटी, तो ओवरऑल कितना परसेंट घट गई, ठीक है। उसके बाद percentage change in area volume, ये हम तभी निकाल पाएंगे अगर हमें फॉर्मूला पता है। अगर फॉर्मूला नहीं पता है तो हम नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है। हमें ये पता होना चाहिए बस फॉर्मूले में क्या क्या चीज़ इन्वॉल्व है, ये पढ़ेंगे। उसके बाद पास या फेल, कि ए को तीन सौ नंबर मिले और वो दस नंबर से फेल हो गया, तो टोटल नंबर कितने थे और पासिंग परसेंटेज कितना था, ठीक है। नेक्स्ट पे देखते हैं प्रॉफिट लॉस। प्रॉफिट लॉस में बेसिक एक्स में बेचने पर इतनी हानि होती है, कितने बेचने के लाभ हो। उसके बाद पंद्रह वस्तुओं को सीपी अठारह वस्तुओं को एसपी के बराबर है, तो सीपी एसपी का रेशो पूछ लेगा या बोल देगा सीपी इतना तो एसपी कितना होगा। उसके बाद कुछ भी चीज़ दस की ग्यारह खरीदी, ग्यारह की दस बेच दी, तो प्रॉफिट या लॉस कितना होगा। उसके बाद किसी सामान पे अधिक अंकित करके उस पर छूट दी जाती है तो प्रॉफिट कितना होगा। उसके बाद टाइम, स्पीड, डिस्टेंस या फिर ट्रेन वाले क्वेश्चन जो होते हैं, तो अगर कोई ट्रेन खंबे को पार करे, टनल को पार करे, दूसरे आदमी को पार करे, ठीक है। उसके बाद मिलने का समय, दो ट्रेनें अलग-अलग चलती हैं, ठीक है, तो कितनी देर बाद मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद अगर ट्रेन रुक रुक के चलती है तो कितनी देर में पहुंचेगी।
या ख़राब होकर उसकी स्पीड चेंज हो जाती है तो कितनी देर में वो डिस्टेंस को कवर करेगी। इसके बाद कैलकुलेशन बेस्ड क्वेश्चन जो होते हैं, जैसे स्क्वायर क्यूब पूछ लेगा, इसका क्यूब कितना, इसका स्क्वायर कितना होगा, या क्यूब रूट पूछ लेगा या स्क्वायर रूट पूछ लेगा। स्क्वायर रूट क्यूब रूट मैंने पहले कवर कर रखे हैं, सबसे पहली वीडियो में जाके देखिए आप, और वो सिंपल टॉपिक्स हैं और आसानी से दो से चार सेकंड लगेंगे आपको निकालने में। मल्टीप्लिकेशन बेस्ड जो होते हैं वो सिंपल वन वन लाइनर क्वेश्चन होंगे, बड़ी सी संख्याओं की आपस में मल्टीप्लाई कर देखो वो कैसे हम जल्दी से सोल्व करेंगे हम देखेंगे, ठीक है। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा एनालिसिस maths का, और आपके आने वाले पेपर में कुछ इसी तरह के सवाल आपको देखने को मिल जाएंगे। मेरी एक्सपेक्टेशन है कि इसमें से आपको फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन सीधे के सीधे मिल जाएंगे, ठीक है। और बाकी बनाने को तो देखो कुछ भी पेपर बन सकता है, टफ भी आ सकता है, तो वो सभी के लिए, आपके लिए अकेले के लिए नहीं है। तो पेपर जो थोड़ा इससे मिलता जुलता ही आना है, जैसे मैंने क्वेश्चन बताए हैं, क्वेश्चन डायरेक्ट ही इस तरह के आ जाएंगे। और मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कराऊंगा कि किस तरह के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। ये तो मैंने एक ओवरव्यू दिया है आपको कि इस टॉपिक से इस तरह से क्वेश्चन उठाए जा सकते हैं। अगर आप हमको टेलीग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो कर लीजिए, Instagram पे फॉलो कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे हम अपडेट देते रहेंगे। टेलीग्राम पे मैं पीडीएफ भी प्रोवाइड कराऊंगा आपको, और पीछे भी मैंने अपलोड किए हैं दो तीन पीडीएफ, वो भी देख लीजिए। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो या तो आप हमें मैसेज कर दीजिए Instagram पे, टेलीग्राम पे, या फिर आप हमको ईमेल भी कर सकते हैं। और Instagram और टेलीग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। आप ऐसे ही जुड़े रहिए, हम ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे आपके लिए। और आपका एक सब्सक्राइब, एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है कि हम आगे और अच्छा कंटेंट ला सकें आपके लिए। तो कोशिश करते रहेंगे ऐसी, आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाते रहेंगे ऐसी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।